नमस्कार दोस्तों, BHAGAT TECHNO IT SOLUTION में आपका स्वागत है। मैं आदित्य पंडित और मैं आप लोगों को आज जेम में जब आप बीड सबमिट करते हैं, आफ्टर बीड सबमिशन इनकेस आपको कोई डॉक्यूमेंट्स मिस हो जाता है या डॉक्यूमेंट्स आप नहीं देते तो डिपार्टमेंट को आप वो डॉक्यूमेंट्स कैसे सबमिट करेंगे, हम लोग उसके ऊपर डिस्कशन करेंगे। उसके लिए आपको कितना टाइम मिलेगा और वो डॉक्यूमेंट्स क्या है जिसके वजह से आप सबमिट करना है, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स, वो आपको कैसे पता चलेगा, ये सभी पॉइंट पे डिस्कशन करेंगे। तो देखिए देखिए जैसे कि आप टेंडर पढ़ते हैं, पढ़ते वक्त ही हम लोग कुछ पॉइंट्स को यहाँ पे लिखा रहता है कि time allowed for technical clarification during technical evaluation five days का मुझे टाइम दिया गया है। तो ये डिपार्टमेंट हमें पाँच दिन का टाइम देगा। इस टेंडर के लिए डॉक्यूमेंट्स की जो लिस्ट थे, यहाँ पे ये डॉक्यूमेंट्स के लिस्ट थे। अब यहाँ पे ये डॉक्यूमेंट्स का जो लिस्ट था, इसके अकॉर्डिंगली मुझे टेंडर को सबमिट करना था। पर हमारे से कोई डॉक्यूमेंट्स क्या हो जाता है कि कभी-कभी हम जल्दी में टेंडर भरते हैं, हमारे पास कोई डॉक्यूमेंट्स नहीं रहता है या फिर कोई डॉक्यूमेंट्स हमसे मिस्टेकली कुछ रह जाता है। तो ऐसे कंडीशन में हम वो डॉक्यूमेंट्स को कैसे सबमिट कर सकते हैं आफ्टर बिड सबमिशन। तो जब भी टेक्निकल खुलेगा, खुलने के बाद उनको डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई होगा और वो हम जो भी डॉक्यूमेंट को सबमिट नहीं करेंगे वो मुझे टेक्निकल में डिस्क्वालीफाई नहीं कर पाएगा। वो टेक्निकल में डिस्क्वालीफाई नहीं करेगा। एक्चुअली क्यों? क्योंकि उसने पाँच दिन का टाइम मुझे दिया जाएगा। जब भी वो टेक्निकल ओपन करेगा उसके बाद मुझे फाइव डेज का टाइम दिया जाएगा। फाइव डेज का टाइम दिया जाएगा और फाइव डेज में बताया जाएगा कि मुझे फाइव डेज के अंदर ये टेंडर को, ये जो डॉक्यूमेंट्स है उसको, जो जो डॉक्यूमेंट्स मेरे पास पेंडिंग है उसको मुझे फिर से रीसबमिट करना है, मतलब मुझे फिर से वो डॉक्यूमेंट्स को सबमिट करना है। यदि मैं इस टाइम ड्यूरेशन के अंदर टेंडर के डॉक्यूमेंट्स को सबमिट कर देता हूँ तो मैं टेक्निकल में क्वालिफाई हो जाऊँगा। जैसे कि इसको ही ई प्रोक्योरमेंट में हम लोग बोलते थे SHORTFALL DOCUMENTS, यहाँ पे इसको time allowed for technical clarification बोल के भी यहाँ पे बताया गया है। तो ऐसे नाम सिर्फ बदल गया है पर चीजें वही है। तो आप यहाँ पे SHORTFALL में जाके जैसे डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर देते हैं तो यहाँ पे कैसे करेंगे, जैसे कि यहाँ पे ये है, ये बीड नंबर है, हमने टेंडर को भरा है और मुझे ये टेंडर का चाहिए डिटेल्स, तो मैं टेंडर को कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पे बीड में जाएँगे, बीड के सेक्शन में लिस्ट ऑफ बीड्स। तो मुझे पहले पता करना है कि डॉक्यूमेंट्स क्या लगेगा। तो डॉक्यूमेंट्स में बीड्स में हमने इस डॉक्यूमेंट्स को पार्टिसिपेट कर लिया, इसलिए हम हमको ये टेंडर कहाँ मिलेगा, पार्टिसिपेटेड बीड्स में।
यहाँ पे मेरे पास ये जो मेरा था ये बंच बीड था। तो आप जब टेंडर भरेंगे तो आपको पता होता है कौन सा टेंडर है, ये बीड नंबर को आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है, तो आपको यहाँ पे डिटेल्स आ जाएगा। यहाँ पे बीड डॉक्यूमेंट, पार्टिसिपेटेड डॉक्यूमेंट्स और माई रिप्रेजेंटेशन। यदि आपके कोई रिप्रेजेंटेशन है, कुछ आपने का रिप्लाई है, उसके ऊपर कुछ आया डिपार्टमेंट का रिप्लाई, तो आपको वो चीजें यहाँ पे दिखेगी। या कुछ क्वेरी डिपार्टमेंट ने रेज किया और उसके ऊपर आपका कोई रिप्लाई देना है तो आप वहाँ से रिप्लाई भी दे सकते हैं। तो डॉक्यूमेंट्स जो आपका है वहाँ पे आपको पता चलता है pending clarification. Click here to submit, हम यहाँ से सबमिट करेंगे। पहले हम लोग देखेंगे Clarification History, इसको व्यू करते हैं। व्यू करने से मुझे पता चला कि मुझे क्या नहीं है। तो ओईएम का ऑथराइजेशन की जो सर्टिफिकेट थे वो हमारे पास अभी यहाँ पे नहीं है। यहाँ से ये मुझे पता चलता है कि ओईएम के जो ऑथराइजेशन सर्टिफिकेट है वो मैंने नहीं दिया। तो मुझे बोला सबमिट कीजिए valid authorisation dealer certificate of SR computer. तो मुझे एसआर का हम लोगों ने मेंशन किया था, इसलिए एसआर का मुझे सबमिट करना है mention in certificate along with bid. तो ये हमको बीड के साथ करना है। तो यहाँ पे स्टेटस में आ रहा है पेंडिंग। रिक्वेस्ट कभी किया था, 25 को किया है, पांच बज के फोर्टी नाइन को रिक्वेस्ट किया। तो मुझे 5 डेज का मुझे पता था कि टाइम मिलेगा, ये मुझे क्लियर हो चुका। मुझे इसको सबमिट करना है तो हम क्या करेंगे, क्लिक here to submit, यहाँ पे जाएंगे और your response, आपका रिस्पॉन्स तो हम यहाँ पे डाल देते हैं डॉक्यूमेंट्स सबमिट अटैच। ठीक है, यहाँ से हम लोग डॉक्यूमेंट्स को अटैच कर देंगे और यहाँ पे फाइल को चूज कर लेते हैं। मेरे पास यहाँ पे एसआर का ऑथराइजेशन का सर्टिफिकेट है, वो मैं यहाँ पे डाल दूंगा। ये मेरा डॉक्यूमेंट्स है और इसको मैं हम लोग यहाँ पे सबमिट कर देंगे। Clarification सक्सेसफुली सबमिटेड, हमारा ये सक्सेसफुली सबमिट हो गया। जैसे सबमिट हो गया हमारा वो ऑप्शन यहाँ से निकल गया। तो Clarification History में आपको ये पर डिटेल्स में पता चलेगा। आपका स्टेटस कंप्लीट हो गया अट्ठाईस आठ को ग्यारह बज के तेरह मिनट को आप लोगों ने सबमिट कर दिया हम लोगों ने। यहाँ पे यदि उसके बाद भी कोई रिप्लाई आता है तो उसका डिटेल्स आपको यहाँ पे पता चलेगा, आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। अभी यदि ये डॉक्यूमेंट सही है तो हमको अभी हम लोग टेक्निकल, टेक्निकल में क्वालिफाई हो जाएंगे और वो मुझे रिजेक्ट नहीं करेगा। तो हमारे यहाँ पे ट्रेनिंग्स के भी प्रोग्राम्स हैं। आप यदि पूरे gem portal के ट्रेनिंग चाहते हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन में नंबर मिल जाएगा, वहां से आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। तो हम आपको यहाँ पे जेम के बायर और सेलर दोनों पार्ट के पूरे कंप्लीट ट्रेनिंग प्रोवाइड करते हैं। और वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक करना। Thank you. कुछ भी आपको क्वेरी रहा तो हमारे आप कमेंट सेक्शन में भी डाल सकते हैं, तो हम आपको उसको रिप्लाई देंगे।